इस वीडियो में हम सर्सों की खेती के बारे में बात करेंगे जैसा कि सर्सों की अगेती बुवाई तो 20 सितंबर से सुरू हो जाती है लेकिन इस साल अटुमबर मैने में कई सेत्रों में तेज बरसात हुई है जिससे खरीब सिजन की फसले प्रभावित हुई है खेतों में पानी बरा हुआ है जिससे सर्सों की जो बुवाई है वो 5-10 दिन तक पचेती हो गई है ऐसे में किसान भाई 20 सितंबर के बाद भी सर्सों की बुवाई कर सकते है या नहीं कर सकते है अगर आप 20 सेटुम्बर के बाद सरसों लगाने की सोच रहे है या सरसों की बुवाई कर रहे है तो वो कौन सी गलतिया है जिनका आपको ध्यान रखना है सरसों की पचेती खेती से किसान भाई किस प्रकार से ज़्यादा उत्पादन ले सकते है सरसों की बुवाई का सई तरीका कौन सा होता है इस वीडियो को पूरा देखे इस वीडियो में आपको सबी सवालों के जवाब मिल जाएंगे जो किसान हमारे चेनल पर नए हो चेनल को सब्सक्राइब कर दे इस वीडियो को लाइक और अपने किसान सात्यों के साथ सीयर भी जरूर कीजिए तो चले वीडियो को सुरू करते है किसान भाईयो सर्सों की खेती की अगर आप जहनकारी नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दू कि सर्सों की खेती से बंपर उत्पादन लेने के लिए हो सके तब तक आप सर्सों की बुवाई 15 अटुमबर तक कम्पलीट कर ले जहादा पचेती बुवाई करने से सर्सों की फसल का पोदा जो पोदा होता है वो कमजोर रह जाता है जिस कारण सर्सों का पचेती बुवाई में उतना ज्यादा उत्पादन नहीं मिल पाता है लेकिन मंडी में रेट कापी अच्छे है इस कारण किसान बाई पचेती बुवाई से भी अच्छा उत्पादन ले सकते है अगर भाव अच्छा मिलता है तो कापी ज़्यादा मुनाफ़ा कमाया जा सकता है किसान भाईयों पहली चीज आप उनी विरेटों का चियन करें जो पचेती अउदी के लिए उप्यूक्त मानी जाती है जैसे की पायोंजर की पेतले से 32,600 आती है वो सबसे कम अउदी में पकरती यार हो जाती है आप कोई भी हाईब्रिड किसम लगा सकते है आपके यहाँ पर जो अपलब्द हो जाए लेकिन उसकी अउदी कम होना जाए पहले चीज आपको ध्यान दकना है दूसरी जो किसम आप लगा रहे है वो अच्छी होना चीए क्योंकि भाद में ज्यादा ठंड पड़ती है कई से 30 में ठंड के मुसम में बरसाथ देखने को मिलती है जिससे सरसों की फसल प्रबावित होती है पोदे की ग्रोथ समंदी समश्य देखने को मिलती है इसलिए आप उसी विरैटी को लगाएं जिसका लगाकर आप ज़्यादा उत्पादन ले उस विरैटी की रोग परतिरोदक समता ज़्यादा हो पचेती बुवाई किसान बायों आप कर सकते है 20 सटुमबर के बाद भी आप सरसों लगा सकते है कम आउदी वाली विरैटी आपको लगाना है डारेक्ट छिड़काव विदी से सरसों की बुवाई कर देना है पचेती बुवाई में खादों का उचित प्रबंदन आपको करना है हो सके तक बुवाई के समय सही खाद का परियोग करना है नाहिट्रूजन, फास्फरस, फोटास या सलफर इन पततों की पूर्ती तो बुवाई के समय आपको कर देना है जिससे फसल अच्छे से बड़वार करेगी सुरुवात में ही अगर फसल कमजोर रहा जाएगी और हमने पचेती बुवाई भी करी है तो पोदा उतना ज्यादा ग्रोथ और फूटाव नहीं ले पाएगा जिससे साखाएं काम आएगी और उतपादन कम निकलेगा पचेती बुवाई में मख्यरूप से ध्यान देना है खादों का सही समय पर सही खाद का परियोग जरुरत के अनुसार सिचाई से पहले यूर्या का परियोग कर सकते है सलपर का परियोग जरूर करे खास करकी पचेती बुवाई में सलफर का महत्वपूर्ण अस्थान सर्सों की खेती में माना जाता है सर्सों की बुवाई हलकी किसी भी धोमट मिटी में आप कर सकते है कापी अच्छा उत्पादन ले सकते है पचेती बुवाई में थोड़ी समश्य आ सकती है लेकिन बिल्कुल भी आपको गबरना नहीं है कम आउदी की आप विरेटी लगाए साथ ही जो लंबी आउदी है और कम आउदी की आप विरेटी पचेती लगाएंगे तो भी दोनों में ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा दोनों की हार्विष्टिंग एक साथ हो जाएगी उद्पादन थोड़ा कम या ज़्यादा हो जाएगा लेकिन पचेती सरसों से भी आप अच्छा उद्पादन ले सकेंगे किसान बायू जहनकारी अगर वसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक और सियर करें धन्यवाद